तब ही तक आपने देखा है वह आपका था रिप्रजन्डेशन का इसे होगा ठीक है आपने देख लेज़ेंड क्या है उसमें आपने देखा सेंट्रल मेटल एटम कौन-कौन सा हो सकता है आपने देखा है compound का नाम कैसे लिखना है लेकिन यह सोचिए कि जब compound बना होगा या double sun के बात आई होगी तो उस समय चीजों को समझाना कितना difficult हुआ होगा जैसे अगर हम बात करते हैं कि एक हमने लिया COCl3 कोबाल्ड का trichloride है और इस particular का reaction आपने ammonia से कराया आपने एक लिया COBALT trichloride और इसका reaction ammonia से कराया और इसके corresponding आपने जो देखा बहुत अजीब से observations थे जैसे यह इसके साथ reaction करके एक compound यह बनाता है आपने इसके साथ reaction करके एक compound यह भी बनाता है इसके साथ reaction करके एक compound यह भी बनाता है अब फिर एक compound ये भी बनाता है एक भी बनाता है द्सक्लियर है तो इसका तो kobatt trichloride का reaction ammonia से गराते हैं तो चार द्रक के compound मिलते हैं एक ये जिसमे छे ammonia combination है एक जिसमन 5 ammonia के अधक Hat analysis एक आपके बास 4 ammonia के साध combination है और एक आपके लास थ्री अमोनिय का सथ कंबिनेशन अब इन्हें समझाना है कि आखिर इस परडिकलर कोबाल ट्राइक लॉराइड और अमोनिया ने कैसे लिंकेज दिखाया है यह इस कोबाल ट्राइक लॉराइड अमोनिया कैसे जुड़े हुए हैं जिसके बेसिस पर अलग-अलग कंपॉंड का और इसने की समझाने के लिए को उसकि कंसेट देना है इंसान के बारबार बोला होगा कि बड़ी अच्छी चीज है वो किया है दिमाग तो अगर कोशन आया है तो सोलूशन में या होगा अगकर कोशन आया कि एक सौल्ट या एक कमपॉंड किसी दूसरे कमपॉंड के साथ reaction करके एक तीसरा double compound बना रहे है यह double salt बना रहे है तो यह तो particular एक part है आपका kobald tri chloride यह तो समझ में आता है कि kobald 3 plus है 3 chloride है लेकिंट यह neutral है यह neutral है और यह आपका कैसा है kobald के उपर 3 charge plus और यह 3 chloride यह तो overall यह तो समझ में आता है कि kobald का पास 3 positive charge है और यहां पर क्लॉराइड तीन है, तीन नेगेटिव चार्ज है, यह तो साटिस्टाइड समझ में आते हैं, लेकिन यह अमोनिया कैसे जुड़ा हो, इसी कॉंसेप्ट को देना है, तो सबसे पहले जिन्हों ने इन सीजों को एक्स्प्लेइन की है, जिनको बोला या था, फॉ अंदर दू तरह की वैलेंसी होती है, एक वैलेंसी जिन्हें बोला याता है, प्राइमरी वैलेंसी, डिमस्क्लिए है, मेटल के अंदर दू तरह के वैलेंसी होती है, एक वैलेंसी जिन्हें बोलना है, प्राइमरी वैलेंसी, और दूसरी यह वैलेंसी होगी, उसे बोलना है सेकंडरी वैलनसी है कि एक प्राइमरी वैलनसी होंगी जो कहीं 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 निगेटीव निगेटीब यह मोज जर से सेटम को कहीं कहीं साडिशन्वाइट करर रही होंगी ईड़ जैसे कि बाद 3 पबस है तो 3 पलस को सेडिसफाइड करने के जो में यह लेंगए आढर्णि बोला डॉत्त बोलेंससरीं ग Bears इसी को समझाने के लिए उनना बोला कि दूरता की metal को सुंद्रइन सी एक प्रैमरी वन सी जरा सकंटरी वनना सी इतना कोई द्यक्ट अब दूसरा वाठ्ट जो प्रैमरी वनलर होगर वो आयंस में टूट सकती है, त्यम्स कलिए है, त्यम्स क्रीडरी वालेची उए इसकेंडरी वालेंसियो का डारेक्शन इनवल्प है, लेकि इनप्राडिकुल का ircreक्शन इन वाल्प नहीं है, यह ऑरिजनली मॉलिकूल को एक सीप प्रवायड करती है और यह मॉलिकूल के से नहीं करती है इसका लौजिक कैसे आया यह सारे उन्हें ने एक्स्पेरिमेंट कराया था और एक्स्पेरिमेंट की बेसिस पर जब इस तरह के कमपॉंड को पानी में डिजॉल्व किया तो इस तरह के कमपॉंड को पानी में डिजॉल्व किया तो इसने कुछ ऐसा बना लिया 5, C, L, और C, L, 2. इसको जो पानी में डिजॉल्व किया, तो यहां मिल गया, C, O, N, H, 3, 4 ताइमस C, L, 2, और C, L. इसके लिए, यहां जब इसे पानी में डालो गे, तो यहां से मिल जाएगा, C, O, N, H, 3, 3, C, L, 3. और यह मिल जाएगा, तो इंडिरेक्टली इसका अगर हम आइन बनाएगा, तो यह जो आइन बनाएगा, वो हो जाएगा, C, O, N, H, 3, 6, और ओवराल, 3, प्लस, और सासद 3, C, L, माइनस, यह बना लोगे, और इसका जो आइन बनाओगे, तो यह कोर्रोस्पांडिंग बना देगा, C, O, N, H, 3, 5, C, L, और सासद 2, C, L, माइनस, इसका अगर हम आइनस की बात करें, तो यहाँ से मिल जाएगा, C, O, N, H, 3, 4, तो तास, C, L, 2, प्लस, C, L, माइनस, यहाँ पर आपके पास, तो पॉस्टिव, यहाँ आपके पास, 1 पॉस्टिव, यहाँ अगर हम बात करें, तो यह क्या कोई आइनस में टूटेगा, नहीं, तो यहाँ आपने देखा, कोई भी आइन नहीं टूट रहा है, मतलब इंडारेक्टली है क्या, कि आपके पास, तीन क्लॉराइड है, यहाँ दो क्लॉराइड है, यहाँ एक क्लॉराइड है, यहाँ कोई क्लॉराइड नहीं है, आइनस के टॉम्स पर देखें, एक पॉस्टिव पार्ट, तीन निगर्डिव पार्ट, मतलब टोटल आयंस कितने हैं चार यहां पर यहां पर एंस पञिए पार्ड लिती बी económ tote जिया एंस यहां फर एक म कितने हैं सब्सक्रिखिशन करता है तो तिने प्लूरस निगल गए और तीन क्लोराइड निगल गए तो यही तीन क्लोराइड है। फ्रइम इरिवेलेंसलिया यही तीन क्लोराइड से प्राइबरि वैलैंसलिया। और जो primary valency है वो आपका आविनाईज हो जाए, वजल कोडिनेशन स्पेर के बाहर, तो primary valency को लिखने के लिए, इन्होंने dotted line का help लेए, secondary valency को लिखने के लिए, इन्होंने bold line का help लेए, primary valency को लिखने के लिए dotted line, और secondary valency को लिखने के लिए bold line, अब जड़ा इनका रेप्रेजेंटेशन को भी देख लिया जाए तो यहां पर आपने बोला है कि इस पर्डिकलर के अंदर कॉर्डिनेशन स्पेर में छे चीज़े मौशूद हैं छे अमोनिया मौलिक्यूल मौशूद हैं तो इसका मतलब इसका सीप जो होगा ओक्टाहेडरल तो अक्टाहेडरल सेप में अगर हम दिखाएं तो यहां पर कुछ ऐसा आप सो सकते हो कि यहां कोबाल्ट है जो आपका प्लस थ्री में है और कहीं ने कहीं यहीं से छे अमोनिया मौलिक्यूल इस पर्डिकलर को इलेक्रॉन डोनेट कर रहे होंगे छे अमोनिया मौलिक्यू आप कि एसी परडिकलर कर आप ऐसे दिखा दें इसी को अगर अगर हम ऐसे दिखा दें इसमें कोई डिरेक्शन इनवाल्ब नहीं है कहीं भी दिखा सकते हो इस का मतर मौनिया को डेक्सन देते हुए हमें ऐसे दिखाना है और 3 chloride को कहीं भी दिखाया जा सकता है तो जब इस particular को पानी के अंदर डालोगे तो ये तीनों chloride निगल जाएंगे तो ये जो ammonia है वो आज सच यहां पर पढ़ा रहा है अगर हम इस particular के corresponding molecule को बनाना चाहें तो यहां पर ammonia कितने है पाँच तो इसका जो सीप बनाओगे या इसका जो structure बनाओगे वो कुछ ऐसा बनाओगे यहां कोबाल 3 प्लस यहां पर पाँच ammonia एक दो तीन चार और पाँच यह ammonia ले लिए अब एक आपके बस क्या है chloride है जो coordination sphere के अंदर है तो इक chloride को आपने ऐसे दिखा दी तो यह सारे के सारे हो गए आपके secondary valency अब दू आपके बास क्या है primary valency है अब इन दोनों primary valency को आपको कैसे दिखाना है ऐसे dotted line से तो आपके उपर है यहां मन करें उसे आप उहां पर दिखा सकते हो तो सबसे आसान तरीका होता है कि यहां पर एक CL दिखा दो यहां पर दूसरा CL दिखा दो अगर इसके corresponding सोचते है इसके corresponding सोचते है तो यहां जो structure बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा यहां पर overall ammonia चार है तो आप एक, दो, टीन और चार ऐसे दिखा सकते हो दो chloride है जो एक chloride यहां एक chloride यहां इसे दिखा दिखा दिए अब primary variance का एक chloride जहां मन करें वहां पर आप दिखा सकते हैं और इसकी corresponding एक आपने ऐसे दिखा दिखा दिए उससी दरह से corresponding है जो इसकी बात करें तो इसकी बात करें तो यहां पर overall यहां overall CO 3 plus और 3 ammonia 1, 2 और 3 यह बना दिये और 3 chloride चाहिए 3 chloride चाहिए तो 3 chloride चाहिए और 3 chloride अंदर चाहिए तो आप इसको ऐसे ऐसे दिखा दें अब यहां थोड़ा कैरफुल रहना है कोबाल्ड के उपर overall charge कितने है तीन और जो कोबाल्ड के उपर overall charge 3 है तो एक, दो, तीन तो आपने दिखा दिये और आपके satisfied होगए एक, दो, तीन, मतलब overall तीन, यह cancel होगए लेगि यहां अगर आप ध्यान से देखिए तो अगर आपने किवल इसको एक बोला, इसको एक बोला दो, तीन, यह आपका एक CL 3 है तो यह CL 300 है वो आपका secondary valency का भी part है और साथ साथ primary valency का भी part है और साथ प्राइमरी दोनों में involved है इस particular को हम इसके साथ साथ ऐसे भी दिखाएंगे तो यह CL minus आपका secondary valency भी involved है और साथ साथ primary valency भी involved है टोटल चार्ज तो तीन चाहिए ना, ओबर कोबाल्ट के पास चार्ज कितने है, 3 प्लस, और ओबर कोबाल्ट के पास 3 प्लस है, तो CL-, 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 तो यहाँ पर चुकी कोडिनेशन इस पेर के अंदर है, तो एक आपके सेकंडरी वैलेंसी का भी इन्वाल्मेंट है, और साथ प्राइमरी वैलेंसी का भी पार्ड, तो इसलिए आपको दोनों दिखाओगे, एक बोल्ड मतलब सेकंडरी वैलेंसी का पार्ड, और एक डॉटेट मतलब प्राइमरी वैलेंसी का पार्ड, उसलिए यहाँ पर यहाँ पर यह पर यह पर यह पर्डिकुलर अभी तक मैंने द तो जब ऐसा दिखाया जाए, ऐसा दिखाया जाए, तो secondary भी है, primary भी, ऐसा दिखाया जाए, मुझले कोई सा है, primary, तो इसमें जो terms आपको दिमांग बरखना है, पहला तो ये, कि metal की दू तरह का वैलंसी होता है, linkage होता है, एक जिस नाम देना है primary, दूसरा जो नाम देना है secondary, दूसरा जो आपको दिमांग पर रखना है प्राइमरी वैलेंसी आइनाइज़ेबल है सेकंडरी वैलेंसी नोन आइनाइज़ेबल है तीसरा सेकंडरी वैलेंसी के कारण ही मॉलिकूल्स में डारेक्शन आता है सेप आता है मतलब यह डारेक्शनल है और प्राइमरी वैलेंसी आपका नोन डाइरेक्शन चोथा यह प्राइमरी वैलनसी ऑनाइस हो सकते हैं सेगंडरी वैलनसी आउनाइस नहीं होते हैं याद रहेगा यही वार्णरस्तुरी का मेन पॉइंट से जले पर पॉइंट करूप में लिख लिए लिए लिख लिए तो है यहाँ पर हमने यह बोल बभाना है कि मैटल्स दू तरह सेילेक्ट्रॉन देने वाले क्रूप से जोड़ सकते हैं号 सकते हैं मना स понадएशी को वेलेंसी बोलना है उसी को लिंगेस बोलना है एक जिसको बोल्ता अधार्म येश्चे ऐरेंगरी वेलेंसी और ㅇक जिसे बोलना है से अर्यृ बेंशिव ध्रके चली 10 reality 12 favor Palmer 3 ory में में scaтор स्मारेंट 12 हैं McL'sThey didn't we have to space of of valence, first primary valence, and second secondary valence. Metal have two types of valence, first primary valence, second secondary valence. याद रहाएका चले अब दूसरी चीज आकिर इन्हों ने इसकी बाद क्यों किया इसको समझे 000 निकल जा रहे हैं कुछ जगों पे Nicole निकल या रहे हैं इहें और कुछ जगें ऐसी इन्हें में लिए जहांसे कोई भी हम नृआ नहीं रहे तो उसी को निकल जाए, ना निकले, उसी लिए उन्होंना दो तरह की वैलेंसी की बात कर ली, एक प्राइमरी जो निकल जाए, और सेकंडरी जो ना निकले, तो प्राइमरी जो निकल जाए, आयंस बना ले, तो क्या बोलना है, आयोनाईजेबल, तो यही उनका सेकंड पॉइ कि primary valency ionize हो जाते हैं, secondary valency ionize नहीं होते हैं, देम से क्लियर, चले, second point, primary valency are ionizable, while secondary valencies are non-ionizable, primary valency ionizable होती हैं, लेगि secondary valency ionizable नहीं होती हैं, याद रहेगा, पहला point क्या है, हाँ, दो तरह के metal की valency है, देम से क्लियर ने, पहला point, दो तरह की metal की valency है, एक primary valency, दूसरा secondary valency, देम से क्लियर, दूसरा primary valency को हम ionize कर सकते हैं, secondary valency ionize नहीं होती है, देम से क्लियर, तीसरा, अब जरा समझे, अब हमें primary valency को secondary valency को लिखना है, लिखना है कि अखिर हम कैसे दिखाएं के सnumberble also lleva के से नहीं निकली इसलिए उन्हों प्राइम्री को लिखने के लिए डॉर्टेट लाइन को अटेटल लाइन यहाद रहे हैं चले, तीसरा प्वाइंट, प्राइमरी वैलेंसीज आर रिप्रेजेंटेड बाई, प्राइमरी वैलेंसीज आर रिप्रेजेंटेड बाई, डाइस लाइन, यह इसी को बोल दी आता है, ठीक लाइन. Thick Line, Dash Line या Thick Line. Dotted Line. तो primary valency को Dotted Line, secondary valency को Dash Line. अब जारा सूचकूए. Primary Valences, आयनस के रूप में टूट गई. Primary Valences, आयनस के रूप में क्या होगई? टूट गई. और जब ये तूट गई, निकल गई, जब ये निकल गई, तो जो बची वो किबल ये है, अगर प्राइमरी वैलेंसी निकल गई, अब जो बची वो कौन सी है, ये वाली है, और इन ही परडिकलर के कारण 6 अमोनिया ने 6 साइड से सेंट्रल मेटल एटम को इलेक्ट्रोन देया यहां पर 5 अमोनिया ने, 1 क्लोराइड ने, 4 अमोनिया ने, 2 क्लोराइड ने, यहां पर 3 अमोनिया ने, 3 क्लोराइड ने, कहीने कहीन सेंट्रल मेटल एटम को इलेक्ट्रोन देया है, और इसी के देने के वज़ज़ से एक उक्टाहेडल से जोमेट्री क्रियेट हो रही है, और अगर इन्हीं के देने से एक ship create हो रहा है तो क्या इनका देना directional है यह नहीं है तो ही आपको बोलना है कि जो secondary valences है वो secondary valences directional है लेकिन primary valences जो है यह आपका directional नहीं है यह even chloride को यहाँ भी दिखा सकते हैं chloride को यहाँ भी दिखा सकते हैं वो यह है कि primary valences non-directional है लेकि secondary valences आपकी directional है याद रहेगा चले next point primary valences are primary valences are non-directional while secondary valences are directional इतनी चीज़ है आपको दिमाग में बैठानी है जवारनस की में आता है चले एक बार फिर से हमरी कैप करा दें पहला पॉइंट दिमाग में क्या रखना है metal की दो तरह की valences है linkage है फहला primary दूसरा secondary दूसरा जो पॉइंट था वो क्या है primary valences are ionizable और secondary valences non-ionizable मतला ions के रूप में टूटने के बारे में बात करता है तीसरा primary valences are represented by dotted line और secondary valences are represented by dash line नेक्स कौन सा है हाँ primary valences are non-directional while secondary valences are directional और लास्ट किसको भी डाल सकते हो primary valences हमेशा जिसके द्वारा satisfied होता है वो क्या है negative charge है नेगेटिब चार्स है लेगन तो ही लिगन टर्म बाग में आया था लेगन पहले जो टर्म्स पर सूचना है लेकिं सेकंडरY valences को स्टिस्वाइट करने के लिए नेटरल भी हो सकते हैं रेटियो धीचनो आपकर सकंडरY यहां जो स्टिस्वाइट करने वाले हैं नेटरल भी है और थे मृतनी हैो पालने करें आएन एमपोर्टन भी था कि सखेंद्री वैलेंसी में आपके न्यूटरल मॉलिकूल भी आएंगे साथ साथ इन आयन भी आएंगे और अगर थोड़ा सा और एक्स्टेंड कर लें वारनर को थोड़ा सा और आगे बढ़ा दें तो इभन कटाइन भी हो सकता है लेकिन जो वारनर के समय में जब कॉंसेप्ट आया था उस यून के दोरा भी होगा तो यूट इसको भी लिख लेजिए प्राइमरी वेलेंसी और सटिस्थाइड बाई इन आयन वाइल सेकंडरी वेलेंसी केंडरी वेलेंसी केंडरी वेलेंसी are satisfied by neutral molecule as well as anion. Neutral molecule as well as anion. चलिए, ये सारी चीज़ दो हो गई कहानी. जो बोर्ड के पॉइंट अभी आपको जानना जरूरी है. अब अब जटी में इसका कैसा कोशन पूछेगा, उसको दिमांग बैठाई. एक कोशन इसी से आ सकता है, कि जब कोबाल ट्राई क्लोराइड अमोनिया के साथ रेक्शन करके, जो कमपॉंड बनाते हैं, इन कमपॉंड में हम कैसे पता करेंगे, कितने क्लोराइड निकलेंगे, कितने क्लोराइड नहीं निकलेंगे. तो क्लोराइड का, या क्लोराइड कौँ से निकलने वाले हैं, कौँ से नहीं निकलने वाले हैं, इसके लिए हम मेन जो रियेजन्ट यूज करते हैं, उस रियेजन्ट का नाम है सिल्वर नाइट्रेट. इसेर रिजन के दुपारा हम हिलाइट कर करते हैं वो कौन सा हैं? सिलवर नाइट्री PM अगर आपने एक कंटेनर लेए जिस कंटेनर में unknown कोई compound डाल दी है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं है unknown unknown compound इस कंटेनर के अंदर है और हमें ये मालूम करना है कि तो नॉर्मल अबजर्बिशन क्या होना चाहिए पानी है पानी के अंदर आपने बिहार में बंद है वो डाल दिया बिहार में क्या बंद है सब्सक्राफ से पानी लिया पानि में अल्कोहल डाल दिये तेश्का मतलद वो युझाएगा लेकिं अगर हमने अनन haul लिक्विड में कोई ढला ये यह भी ट्रानस्पेरेंट यह भी ट्रानस्पेरेंट लेकिन हमें color change ढिखाई दे हमें color change दिखाई दे कुछ precipitate कुछ थक्का जमें तो क्या मुन नॉर्मल है और आता है उसी opposite के color की basis प्टा करते हैं कि कौन इसके ने मौशुद है तो वही chemical टेस्ट होता है किसी चीजों को पता करने के लिए तो अगर आपने अन्नोन लिक्विट के अंदर सिल्वर नाइटरेट डाला और सिल्वर नाइटरेट डालने से वाइट कलर का वाइट कलर का प्रेस्पिडेशन आता है तो यह इंडिकेशन होता है कि सिस्टम में फ्री क्लोर होती है, अगर light color का, light, hulka, light yellow color का, अगर precipitation आता है, तो indication होता है कि इसके अंदर कहीं ने कहीं bromide, कहीं के pale yellow लिखता है, light yellow लिखता है, that में सबका क्या है, bromide, अगर आपने system में जब डाला silver nitride और dark, dark yellow color का precipitation आता है, तो ये इंटिकेशन है कि कहीने कहीं अआवडाईड के तो शिल्वर नाइट डालने से अगर वाइट प्रिपल्पेशन आता है तो पुरल्म एपाईड और इसा चोटा है वह कौन होते हैं तो नाउर्भी प्लोड नहीं लेते हैं दो क्ैश़् फालोंट तो अगर तूट भी जाए पर तो फ्लोरीन डालो गए ते जी एफ बनता है नो डाउट बंता है लेकिन हुआ उसको नहीं लेते हैं क्यों सौलिबल होगा सॉलिबल होगा कुछ और कुछ और सूचों सौचों। सौलीबल होता है एकम करा है उस फिलको और परैस्परेट नहीं बनता है और सौलीबल होता आपर चीजों में ट्रांसपेरेंग ऍरों ड्रांसपरेंट भी और लिए उसको पता चले गए कुछुआ है अजinky के लिए अपने ग्लास लेख में पानी डाला एक चमच आपने अल Sugar डाल आखिंच अपने अलकोहल डाल ऐक वज़न आपक बालुम चलेगा हंअथा उन जादे नसा होता है तो अब पानी भरने के बाहर से इसके अंदर कोई ऑईल डाल दिये सरसो का तेल ये जो भी आपके पास ऑईल हो ठीक है इस ऑईल को इसके अंदर डाल दिये अब क्या होगा ऑईल पानी के उपर जाएगा सोचकर ऑईल उपर आएगा पानी उपर आएगा ऑईल उपर आएगा तो दोनों आपस मिक्स नहीं होते हैं, एक result आपने यहां से गीन किया, कि पानी और oil एक दूसरे में intermix नहीं होते हैं, यह आपका non-polar है, यह polar है, इनके बीच में कोई भी reaction नहीं होता है, कोई भी घुलना नहीं होता है, दूसरा क्या मिला, good, oil की density कम है, इसलिए कहीने कहीं ऊपर तयार रहा है, पानी की density ज्यादा है, इसका मतलब नीचे तयार रहा है, एक साल एक ट्रबिली ने बड़ा मज़िदार कोईशन पूछा था, इसके basis पे, उसने कहा पूछा था, साइक्लोहेकसेन, यह आपका साइक्लोहेकसेन होता है, 이 cyclohexane originalي chair اور boot form में पाय जाता है इस particular को बोलते है chair form है और इस particular को बोलते है तो, I collaborate ने एक बहुत अच्छा कोशन बोचा वो कैसे बोचा है Toyclohexane पानी के अंदर जो डाला जाता है ते सीक्लोा तैरता है क्यों? क्योंकि boot form में होता है तो क्या इस बोट का इस बोट का पानी में तैरने से कोई लिंक है नहीं है यह इसलिए तैरता है कि इसकी डेंसेडी गभा मैं तो तो सोचो कितना मज़दार कोशन इस बोट को और किस बोट से जोड़ दिये तो इंडिरेक्ट लिए इसका फॉर्म है बोट जैसा देखता है इ आपको पानी में डाला जाए तो क्या होगा है डूब जाओगे तापके डिंसलिडी किया है लेकिन तैरते भी तो लोग है तो उसके इसमें क्या होता है डिंसलिडी ऐसाना कम हो जाती है हाँ तब क्या होता है तो फोर्स लगाते हैं पर तैरते हैं इंडिरेक्ट लिए टेक और इंसान को कितना खराब खराब चीजें दिया है इंसानों को जानवरों में देखिए भैस गाए ठीक है सीर चिता कुछ भी ले लो इवन वो पैदा होते हैं उनके चार दिन बाद उन्हें पानी में फेग दो तब भी तैर लेते हैं उन्हें तैरना कुई नहीं सिखाता है मुझें चड़िया है इतनी सारी चड़िया है तरुआंट मतलब पैदा होंगी कुछ से में बाद ही दिरे दिरे उड़ना सीख लेती है लेकिन इंसानको अगर पानी में डाल दो नहीं नहीं बहुत अच्छी चीज घी वह कहा है दिमाग नहीं तैरने आता है नहाए लेकिन हम ऐसी चीशे बनाएंगे कि तैरने वाले तो सोच में नहीं सकते हैं जिससे खतरनाक खतरनाक बनाया एकर पूरा का पूरा महला संसार को लेकर घूम जाओ बड़े बड़े सिब बनाएं कितने भारी बारी सिब बनाएं वो सब किसका कीम है दिमाग गया है हमें उड़ने नही अलतरा भी चानी आता है नहीं आता है उसने ऐसी खतरनाक खतरनाक जीजे चीशे बनाएं कि सूच मीं सकते पक्षी कित्वी तेज़ भागे घंसलिए जहाज बनाया है इड़े कि एक हीए है इस कि ह давно तो उसने कुछ किया और देखा यह बने अब से समझाना था समझाने के लिए कॉंसेट दिया कुलते ही एक नया रास्ता खुल गया कोडिनेशन कमिस्टी का ब्रांच नया आ गया तो इसका हर चीज क्या है दिमाह का खेल तो इससे अब्जेक्टिव कोशन आते हैं वह इसी के आते हैं कि सिल्वर नाइट्रीट डालने से अगर वाइड कलार का प्रेस्पिडेशन आता है तो इंडिकेशन है क्लॉराइड तो इसमें आपने देखा कि कोई भी क्लॉराइड में टूट नहीं रहा है तो कोशन बना सकता है और अच्छी बात ही एक चार ओप्सन भी है ए असान कोशन बनाना होगा तो ऐसे पूछेगा और आपसे पूछ लेका कि दिये हुए कंपौउंड में कौन ऐसा है जो सिल्वर नाइट्रीट डालने से वाइड कलार का प्रेस्पिडेशन नहीं देता है तो यह देगा या नहीं देगा थ्री क्लॉराइड से यह देगा है देगा दो क्लॉराइड है यह देगा है नहीं देगा एक क्लॉराइड है लिंक क्या इससे टूटने से कोई भी क्लॉराइड है और जो कोई भी क्लॉराइड नहीं है तो यह आपका निगेटिव टेस्ट देगा तो अगर कोशन कहता है कि दिये हुए कंपाउंड बताईए क और आपके लेगा सब्सक्राइऑ एक इसका कॉडिनेशन नमबर और थी इसका कोडिनेशन ऩ। यहां पर एकसमालों लो इसीर हो गया यह माइनस 3 मस्तिनस मतला 3 ब्लस इंगा है जितना इस नमबर होता है उसको दिशलॉक दब़ू उसका कौश्डिनीशन नमबर होता है harder जो इसका कौश्य को ऐसा सोचना है ऐसा सोचना है कि के द्वारा सटिसफाइड कर दें टेन हैं यहां पे आपके पास हैं तो कितने क्लोराइड निकल सकते तीन यही तीनों निकल जाएंगे उसको छे में सोचना है तो पांच अमोनिया ले लिया और तीन यहां है तो कितने क्लॉराइड सोच लिया छे हो गए तो निकलेंगे कितने जा तो 2 तो तो वही तुमने दो निकाला है यहां पर सुचा दिया चे यहां तो चार अमोनिया तो इसका मतर्जा जब इसे देता है यहां ज्यादा आसान हुता है और हम गिन लेते हैं कि आइनाजिशन इस्पेर है, तीन आइन्स तूट जाएंगे, दो तूट गए, एक यहां तूट गए, कोई क्लोराइड नहीं तूट है, लेकिन जब ऐसा देता है तो थोड़ा सा अच्छा कोशन बनता है, और अच्छा कोशन बनता है और आपको सोचना हैं, उन्हीं के बेसिस पे टेस्ट आएगा, तो एक टेस्ट जो आपको याद रखना है, कि सिल्वर नाइटड डालने से अगर वाइट कलर के प्रसिप्डेशन आता है, क्लोराइड, लाइड यल्लो कलर कॉर्प्रसिप्डेशन आता है, ब्रॉमाइड, और अगर डार्क य कोई अन्नोन लिक्विड लिया अन्नोन लिक्विड लिया हमें मालूमने के कौन सा है इस अन्नोन लिक्विड पे अगर हमने बाहर से बाहर से बारियम क्लॉराइड डाला बारियम क्लॉराइड डाला और बारियम क्लॉराइड डालने से अगर वाइट कलर का प्रस्पिडेशन आता है white PPT आता है तो इंडिकेशन है कि इस unknown compound है इस unknown compound के अंदर कहीं ने कहीं कहीं sulphate मौझूद है कहीं ने कहीं sulphate मौझूद है तो अभी इस लेबल पर दू टेस्ट याद रखना है एक हलाइड का हलाइड के लिए क्या डालना है silver nitrate और दूसरा दिमांग में रखना है sulphate के sulphate के टेस्ट के क्या यूज़ करना है barium chloride याद रहेगा चले point group में लिख लीजे to find out presence of halide to find out presence of halide use silver nitrate while to find out presence of sulphate use barium chloride while to find out presence of sulphate use barium chloride अभी एक बार चाहत इसको भी बना लो जिससे थोड़ा साब के बास याद रखने की टेंडेंसी बढ़ेगी तो एक आपने टेस्ट डाला reason के थो कि जब silver nitrate डाला silver nitrate डालने से precipitation आता है तो indication के ये different halides है दूसरा आपने barium chloride डालने से precipitation आता है तो indication है sulphate अब reason न डालें और charge की basis पर देख लें reason न डालें electrical conductivity की basis पर देख लें और अगर electrical conductivity की basis पर देखा जाए तो यहाँ पर इस system में इस system में चहें ऐसे लिखा जाए चहें ऐसे लिखा जाए overall charge कितने है चार तीन chloride का और एक इस complex का overall charges कितने है चार तीन chloride का और एक complex का मतलब टोटल ions कितने है तीन क्लोड जादे अच्छा है टोटल ions कितने है चार तीन chloride का और एक इस complex का इस particular को या इस particular को सोचें और इनके ions के बारे में सोचें तो कितने ions है तीन, दो यहाँ पर है, एक यहाँ पर है चाहे ऐसे लिखे, चाहे ऐसे लिखे और इसमें आयन्स पोचें, कितना आयन्स है दो, इसमें सोचा जाए, क्या कोई भी आयन है तो electrical conductivity की basis पता ज़याता है कि कितने आयन्स हैं इसको भी लिखे लिए पॉइंट कर रूप में. To find out number of iron To find out number of iron we use the concept of electrical conductivity electrical conductivity To find out number of ions we use the concept of electrical conductivity greater the number of iron greater the electrical conductivity greater the number of iron greater will be the electrical conductivity The number of iron will be the electrical conductivity more electrical conductivity This is your complex This is your complex This is your complex This is your complex question in this format question is format This is your complex format This is your complex This is your complex format This ... It's easy to see easily If you have three there are one two one or one one No one so easy to see this tough co-ordnung Vionation number Oxidation number, फिल्प लेना पड़ता है और ये थोड़ा सा डीलिवली टफ्त माना जाता है तेंश के लियर लेकिन अगर किसी भी तरह से दे तो ओवरल यहां पर आइन्स कितने है चार यहां किदने है तीन यहां कितने है दो यहां कितने है जीरो मतलब घटाना नहीं है कि चार, तीन, दो, फिर एक, आइंस नहीं है, यह आपका नीटरल मॉलिकूल, और यह नीटरल मॉलिकूल है, मतलब आपको आइंस के टम से बोलना है, जीरो है, तो पूछ ले कि A है, यह B है, यह C है, यह D है, इन चारों में किसका इलेक्टिव का अंड होता है, इलेक्ट्रेगल कंड़क्टिविटी के बेसिस पे, इक कोशन होता है, आइंस के बेसिस पे, हम प्रेसिपिटी जो मिला है, उसके वीट की बेसिस पर अनलीस कर सकते हैं, कि सिस्टम के अंदर कितने क्लोराइड निकल रहे होंगे, तो इस से रिलेटेट अगर कभी क इस से दिखा दे, और इस से कोशन पूछ ले, कि अगर ऐसे दिखाता है, पूछता है, कि सिल्वर नाइट्रेट डालने से कितने सील बाहर निकलेंगे, तो क्या कहोगे, तीन, एक, दो, तीन, ऐस से दिखा दे कि सिल्वर नाइट्रेट डालने से कितने सील निकलेंगे, दो एक और एक दो, इसको कितने निकलेंगे, एक ये वाला निकल जाएगा, और इससे कितने निकलेंगे, जिरू, तो ऐसा हो सकता है कि इस particular का structure दे दे, ऐसा हो सकता है, इस particular का complex दे दे, और ऐसा हो सकता है, इस तरह का double salt दे दे, और किसी भी basis पे इसका question आप से पूछा जा सकता ह तो वार्नः थिормी में यहीं में पॉइंट्स थे हैं। कि प्राइम्री वैलनसी क्या हैं। TOP कॉलिखना कैसे हैं। सेकेंडरी शुथा रॲे आन ज़ना जाते ह। इसके कोषा लिमेडेश कर मासिक्ञ हो सकते हैं। हैं एक कितने अपांट इस सोचें त οπο इना पर किट peculiar कितने हैं कितने काम बाउंडिक पॉह टाशल यह मोडिपाई करना है उत्वेस्ट अदै अलगता है यह इस में सुरवाथ से अगर रही थी ऑटी नैटीटीटरी के बार अब अच्वे ओच और 2017 हमें तो इस बीच में क्या कुछ लोगों और सुर्च किया है नहीं किया हो और जो लोगों से मॉडिफिकेशन अ sensory ओपाई होगे आएं होंगे उच्छे करेंड में आपने नेए ओऊपकिला है यूसा ने की लाइप को सबसे अच्छे लेवल पे हमें याद है कि गोरवपुर में जब मौड़ाइब कम्प्यूटर्स आ रहे थे तो लोगों ने सात दिन तद जाम लगा दिया थे पूरा का पूरा रोड जाम कर दिया था पूरा का पूरा रैली निकल रही थे कि अगर कम्प्यूटर आ गया ठेक है सारा-काम तो ईंसान क्या रहे विरुज़ारी रिए जाएगी ऐसे खतरनाक terms यूँते दे i7 ऐसे घ cambi düşün तरीके से लोग उसके उपर एक तरसे objection डालते दे लिंग second deaf आया और अच्छी बात रहे बात रहे है कि यूए आपकी daily life का computer क्या बन चुका है एक पार्ट बन चुका है मोधी जिन अचानक 2000 का नोट, 1000 का नोट ले आए ठीक है 500 का 1000 का बंद करा दिया अब क्या हो गया खतरनाक है नहीं है कभी सोचा भी नहीं हो किसी ने कि बिना पैसे दिये भी समान खरीद लेंगे कभी सोचा था बिना पैसे दिये भी समान खरीद लोगे तो आखिर इतना ज़्यादा बवाल क्यों हो रहा है क्यों मुझ चाहते है गौवर्मेंट क्यों चाहती है गौवर्मेंट कि हम पेपर को हटाएं उसके लिए बहुत सारी शीज़े है एक तो एकनॉमिकल पॉइंट भी हुए है दूसरा और भी है जो आपका ग्रीन एफेक्ट वगर यूज़ होता है कि एक पेपर को बनाने में एक पेपर के पेज को बनाने में में चीज़े क्या इन्वाल्व होती है वाटर तो ही कुछ और भी है पेपर59 पेपर जो काट कर अपने चीज़ों को बनाया है तो क्या पेण जब संसार से निकल रहा है तो आपकी लाइफर उसका अच्छा एफेक्ट आ रहा है, खराब आ रहा है, अब इसको चेंज करना है, करना नहीं करना है, अब जरूरत महसूस हुई या नहीं हुई, कुछ ऐसा किया जए, कि इस पेपर को हट आए, दूसरा खतरना काम क्या होता है, इनसान जब पढ़ता है तो जब तक समझ में आता है, तब तो ठीक है, लेकिन जो ही समझ में नहीं आता है, तो फिर वो वहीं पर रुक लिता है, या थोड़ा बहुत हाइपोथरिकल पिक्शर बना कर आगे बढ़ जाता है, और लाकतार चार वर्ड्स ऐसे आजा हैं, जो आपको परिसान करें, तो आपको लेक्ट, क्या बनाएगा, एबुक कि अपने मुबाइल सवगरह में, अपने लेपटॉप वगरह में, कॉंप्यूटर सवगरह में, कहीं भी इसको डावनलोड कर लो, जब बावनलोड कर लो, मौटी मौटी किताबों को आप सिंपल अपने मॉबाईल में लेकर जा स ए mutat ने कुछ बनाए थिछ क्या इंसान को जरुबूटित को बनाए यान issues ला सलावाद श्रोड़ीय दो ऑगे तो कहिंए करें वह इस ही इको सिस्ट्णे आ रहा है और इसी एको सिस्टम में आ रहा है कोई भी बैक्टेरिया वाइरस नहीं है जो उस बर्डिगलर चार्जर को खदम करें तो कहीं है कि आपके सोसाइटी को एक तरह से क्या कर रहा है खराब कर रहा है तो पॉलिथीन आपकी जरुवत थी आपने बना लिया लेकिन भगवान नह नहीं बनाया तो कोई सड़ाने गलाने वादा चीज में भ़ने अचा रहा है तो उसे लिए होते हैं अगर कोई आरहा है तो कैसे देखालिorters और चार्जर आगए आज visu realised車 आपके जरूत रोट डल बड़े स्क्रीन पर लेकश्रीड मज़ए बेखना वाइर कई तो वाइर मजबूरी नियाए तो उसको अटाया अब हाई चाहिं किई लोगा आपको की वहा कर दो कि अबत रहा है समय के साथ समय के साथ assignments No से इस्नी नम आता है कि इसको मौडिफाइः कि तो पॉलिंग लोग इए और नोशकीं को मौडिफाइई किया है अब डीफाई नहीं कहीं प्रॉपर सेप्स्क्राइब प्रॉपर तरीकी से कहएंगा है यह लेकर उन्होंने पताया किसे हो सकता है कितना उसका मेगनेटिक मॉवंध्ट हो सकता है और उस तरह की मॉपरडी इसको एक्स्प्लीन किया वहां कुछ वाइलेशन आई ते उस परडिकलो मॉडिफाई किया गया एक नया कोनसेट आए और नया कॉंसेप्ट अाया किरिष्टल फिल्ड घिइल्ड घियरे में के साथ दीरे-डिरे एक्सेंड हो और और ऑवक नॉलिज्व और को आगया और आपका नॉलिज्स डिबन होगा बढ़े एगर तो वही आपने पहला एतिहासिक चीजे पढ़िए थियरान्स दे याद रहेगा चले क्लास कहीं पर छोड़ते हैं और नेक्स क्लास में चालू करेंगे वैलेंस बॉन क्लियर ना चले